आप सभी को राधे राधे। आज 13 March 2024 के haryana current affair पढ़ाने जा रहा हूं मैं आपको, और आज के करंट अफेयर तो भाई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि कल का पूरा दिन बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहा है हरियाणा की राजनीति को लेके। मैंने हालांकि अपने चैनल पे बहुत सारे इसके शॉर्ट वीडियो या कुछ और अपने ओपिनियन वीडियो भी शेयर किए थे आपको। तो सेशन की शुरुआत करता हूं। क्लास का अगर आपको पीडीएफ फाइल लेना है तो आप लोगों को क्या करना चाहिए, Star IQ Education Telegram channel है, इसे ज्वाइन कर लो। इंस्टाग्राम फेसबुक पेज भी Star IQ Education है, इसे भी ज्वाइन कर सकते हो आप लोग। कल सवाल पूछा था हरियाणा के किस जिले में रक्षा उद्योग का निर्माण स्टार्ट हुआ है, तो इस सवाल का ठीक आंसर था झज्जर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका ओके था। चलिए चलते हैं आज का सबसे पहला सवाल, और ना केवल ये पहला है बल्कि हॉट क्वेश्चन है बिल्कुल। हालांकि इसका आंसर आप लोगों को आता है लेकिन सवाल बनाना तो लाजमी था ही। हाल ही में हरियाणा के ग्यारहवें मुख्यमंत्री कौन बने हैं? व्यक्तिगत रूप से ग्यारह नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं, नाम है नायब सैनी। ऑप्शन नंबर बी ठीक रहेगा। थोड़ा थोड़ा महसूस हो रहा है पहले नाम को देख के, लेकिन अब तो अब आपको ये नाम याद रखना होगा एटलीस्ट आने वाले अक्टूबर 2024 तक, तो जब तक नए इलेक्शन नहीं हो जाते, नायब सैनी। चलिए जान लेते हैं हम लोग, बाकी पूरी बातें तो आप लोगों ने देख ही ली थी। हरियाणा के राज्यपाल वर्तमान में है 18 नंबर के बंडारू दत्तात्रेय, इन्होंने शपथ दिलवाई है नायब सिंह सैनी को। पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी बैठे हैं यहाँ पे, ठीक है, पदभार इनको दिला दिया गया, कुर्सी पे बिठाया गया, के साथ साथ मुंह मीठा वगैरह करवा दिया गया, वो तो चलो ओके है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ट्वीट किया, बधाई दी नायब सैनी बीजेपी के तरफ से, ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है कुरुक्षेत्रा से, और इनको जो है ना अभी बधाई देके एक ट्वीट दिया था इनके लिए। इन दोनों जो चेहरों की अगर बात करते हो आप लोग, मनोहर लाल और दुष्यंत चौटाला, अब बहुत सारे मीम वायरल हो रहे हैं, जस्ट लाइक एक तो कि हरियाणा के पहले अग्निवीर साढ़े चार साल बाद रिटायर्ड हो गए, के साथ साथ ये कहा जा रहा है कि खुद तो गए गए इनको और लेके चले गए। तो खैर जैसे भी बात है, पर हाँ कैबिनेट की बैठक है वो स्टार्ट हो चुकी है हरियाणा में। आने वाले समय में आप लोगों को अब काफ़ी सारे रिजल्ट वगैरह, कई सारी चीज़ चेंजेस देखने को मिलेंगे, क्योंकि आपको पता है ना कि अभी इलेक्शन है। खैर कुछ भी हो, युवाओं की तो एक ही डिमांड है कि उन्हें जॉब मिल जाए, सबसे बड़ी बात तो यही है। फिलहाल के लिए अगर मैं जेजेपी की बात करता हूं तो जेजेपी में कुछ दस विधायक थे टोटल, और दस में से पांच विधायक जो है ना ये नाराज़ है। मतलब सर, मतलब अभी रिसेंटली जेजेपी की एक मीटिंग हुई थी, दिल्ली में बुलाई गई थी, जिसमें से पांच चले गए, पांच नहीं गए। नाराज है राजकुमार गौतम, नाराज है ईश्वर सिंह, नाराज है देवेंद्र बबली, ये पंचायत मंत्री थे, पूर्व पंचायत मंत्री गठबंधन सरकार में, अब तो नहीं है। जोगीराम सिहाग और रामनिवास सुरजाखेड़ा, अब तो कोई मंत्री पद मिलेगा तब है। अब तो हरियाणा में कोई नया मंत्री, जैसे अब कोई कृषि मंत्री नहीं कह सकते आप लोग, ना ही कोई आप पंचायत मंत्री कह सकते, अब तो सिर्फ मुख्यमंत्री और पांच मंत्री बने हैं।
पांच मंत्री बने, मतलब सर अब मैं आपको बताता हूँ पांच मंत्री कौन कौन बने हैं वो। एक तो कंवरपाल गुज्जर फिर से मंत्री है, इनको अभी ये नहीं पता लगा कि कौन सा डिपार्टमेंट दिया। देखो मनोहर लाल खट्टर कैबिनेट में शिक्षा मंत्री थे और ये यमुनानगर की जगाधरी सीट से एमएलए हैं, मंत्री बने। इनको जो भी डिपार्टमेंट सौंपा जाएगा वो आपको पता लग जाएगा आगे के क्लासेस के दौरान। मूलचंद शर्मा ने दूसरे नंबर पे मंत्री पद की शपथ ली। मनोहर लाल खट्टर कैबिनेट में परिवहन मंत्री थे, इनके पास चुनाव मंत्रालय भी था और फरीदाबाद की बल्लभगढ़ सीट से ये एमएलए हैं। तीसरे नंबर पे निर्दलीय विधायक है रणजीत चौटाला, दूसरी बार मंत्री बने हैं ये। मनोहर लाल कैबिनेट के अंदर बिजली मंत्री थे। सिरसा की रानिया विधानसभा सीट से एमएलए हैं। देश के पूर्व प्रधानमंत्री उप प्रधानमंत्री चौधरी देवीलाल के ये बेटे हैं ये। के साथ जयप्रकाश दलाल, इन्होंने भी मंत्री पद की शपथ ली। ये कृषि मंत्री थे पहले, लेकिन अब आ, कौन सा डिपार्टमेंट देते हैं देखते हैं। और भिवानी से भाजपा के, भिवानी के लोहारू से भाजपा के ये एमएलए हैं। और सबसे लास्ट में शपथ ली है डॉक्टर बनवारी लाल ने, जो भी जो कि रेवाड़ी की बावल सीट से एमएलए हैं और ये कैबिनेट के अंदर पहले थे, सहकारिता और पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट भी इनको मिला था। रेवाड़ी की बावल सीट ये रिजर्व सीट आती है रेवाड़ी की। अच्छा, अब राजनीति का समीकरण अगर आप देख रहे हो तो एक्चुअली क्या बन रहा है, देखो पहले टोटल 90 विधानसभा सीटों को समझो आप लोग। 90 सीट पे 2019 में जब इलेक्शन हुए थे ना, तब देखो क्या होता है, किसी भी राज्य में टोटल सीट आ, का 50 परसेंटेज प्लस वन कोई ले आता है, मतलब आ, कहने का मतलब हरियाणा में क्या हो गया, हरियाणा में 45 प्लस वन यानी कि कोई 46 सीट ले आएगा तो वो पार्टी मेजोरिटी में सीएम बना लेगी अपना, ठीक है, मेजोरिटी में सीएम बना लेगी अपना। और उस समय क्या हुआ था कि बीजेपी के पास में सीटें आई थी 40, कांग्रेस के पास सीट आई थी 31 और जेजेपी के पास में सीट आई थी कितनी, 10 आई थी, निर्दलीय थे 7, एक था, एक सीट इसके अंदर थी आ, इसके अंदर इनेलो पार्टी की थी, एक थी हरियाणा लोकहित पार्टी की थी। थोड़े समय बाद में क्या हुआ, कांग्रेस के एक जो एमएलए थे कुलदीप बिश्नोई, आदमपुर सीट से उन्होंने इस्तीफा दिया, बीजेपी के साथ में मिले, उनका बेटा भव्य बिश्नोई जो है ना वो बेसिकली बन गया क्या है यहाँ से विधायक। तो अब यहाँ पे सीटें हो गई इकतालीस। अब फिलहाल का गणित ये है कि इकतालीस बीजेपी के पास है, तीस कांग्रेस के पास है, दस है जेजेपी, सात निर्दलीय, इनेलो और हलोपा, ये कुछ रहा आपका। और सरकार गिरने से पहले ये सीटें थी, भाजपा और जेजेपी दोनों मिलकर चला रही थी, एक हलोपा छः निर्दलीय मिलकर टोटल अट्ठावन सीटें थी। अब सरकार गिरने के बाद में मतलब इनको हटा दिया डायरेक्ट यहाँ से, और फिर भी इनके पास में बहुमत तो है ही, क्योंकि 45 प्लस एक यानी कि 46 सीटें। ये सबसे बड़ा गेम चेंज कर रहे हैं निर्दलीय लोग, ठीक है ना, जो इंडिपेंडेंट है ना, ये सबसे बड़ा गेम चेंज कर रहे हैं, क्योंकि अगर ये ना हो तो आप सोच सकते हैं कि आ, ये हो सकता है, मतलब एक आध सुबह से बात ये भी चल रही थी कि कांग्रेस और जजपा दोनों मिलेगी, साथ में निर्दलीय भी मिलेंगे, लेकिन ये गेम चेंज कर रहे हैं बहुत बड़ा। हरियाणा के नए सीएम बन चुके हैं नायब सिंह सैनी। ओबीसी समुदाय से आते हैं। हरियाणा के 21 परसेंट ओबीसी वोट बैंक को साधने की रणनीति है ये। मुख्यमंत्री मनोहर लाल के भरोसेमंद भी है। 28 साल गठबंधन में काम कर चुके हैं, गठबंधन के दौरान मतलब सॉरी संगठन के दौरान काम कर चुके हैं। 2014 में अंबाला की नारायणगढ़ सीट से एमएलए बने थे ये, 2016 में राज्य मंत्री बने थे और 2019 के लोकसभा चुनाव में कुरुक्षेत्र सीट से बीजेपी के सांसद बने हैं। जाट समुदाय से आने वाले ओपी धनखड़ की जगह 2023 में हरियाणा के बीजेपी अध्यक्ष भी बने थे ये। तब तक हरियाणा में ये बीजेपी के अध्यक्ष बने हुए थे, ठीक है। और के साथ साथ जो है ना आप लोगों को और बात क्या याद रखनी है कि 10 साल में एमएलए से सीएम की कुर्सी तक पहुंच गए नायब सैनी। 2014 में पहली बार एमएलए और 2016 में पहली बार मंत्री, 19 में पहली बार सांसद और 23 में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष और 24 में हरियाणा के सीएम। क्या गजब के मतलब एकदम बढ़िया तरीके से स्पीड अप रही इनकी राजनीति तो कह सकते हो आप लोग। ये इनका पूरा परिवार है, इनकी पत्नी सुमन है, बेटे का नाम अनिकेत है, बेटी का नाम वंशिका है और ये पीएम से मिलते हुए, ठीक है। तो ये सारी कहानी मैंने आपको पूरी समझा दी है। अब बारी आती है दुष्यंत चौटाला। मेरा बड़ी क्यूरियोसिटी थी इनके साथ क्या हुआ, इनका ट्वीट पढ़ना था और तो इनका ट्वीट पढ़ा, पूरा पढ़ के बताता हूँ आपको भी कि आपने मुझे हरियाणा के उप मुख्यमंत्री के रूप में प्रदेश की सेवा करने का अवसर दिया, इसको मैं अपना सौभाग्य मानता हूँ। हरियाणा के प्रत्येक व्यक्ति का दिल की गहराइयों से बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ। हरियाणा के हित और हरियाणा के जनता के कार्यों का आपका समर्थन और सहयोग मेरे लिए हमेशा ऊर्जादायक रहा है। स्मृति समय और सीमित समय और सीमित संख्या के आ, साथ हमने दिन रात हरियाणा, हालांकि ये देखो वर्ड्स बड़े इंपॉर्टेंट होते कहते हैं हमारे पास में टाइम भी लिमिटेड था और संख्या भी बहुत ही कम थी हमारी, फिर भी हमने कहते दिन रात एक किए थे। मैं आभारी रहूँगा, भला भला सारी चीज़ें बाकी आगे वही है। और अब इनकी हिसार में आज रेल रैली है का पंडाल लगा हुआ है हिसार में, जो अग्रसेन जो या गणेश मार्केट है ना, वहाँ पे बहुत बड़ा सा पंडाल लगा हुआ है इनका, रामलीला मैदान जिसको कहते हैं, ठीक है। और यहाँ अनिल विज जी को भी देखिएगा, ये नाराज होके भाग गए और इधर आके गोलगप्पे खा रहे थे ये, ठीक है ना। तो इनका भी मुख्यमंत्री जी का कहना था, जो पूर्व मुख्यमंत्री थे वो कह रहे थे कि इनका नाराज होना चलता रहता है, नाराज भी जल्दी होते हैं, मान भी जल्दी जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आराम से वहाँ से भागे, कहते हैं मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, इनको मंत्री पद की शपथ तो नहीं दिलाई गई, यहाँ के गोलगप्पे खा रहे थे आराम से। चलिए सर, अब मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूं कि हरियाणा में अब तक कौन कौन से सीएम रहे हैं। ग्यारहवें थे ना, तो ब्रीफली एक बार उनके नाम बताता हूं। सबसे पहले मुख्यमंत्री पंडित भगवत दयाल शर्मा थे, ठीक है ना, सबसे पहले थे पंडित भगवत दयाल शर्मा थे। दो नंबर पे कौन आए थे? दो नंबर पे आए थे राव बीरेंद्र सिंह आए थे, आपको पता होगा हरियाणा के अंदर पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री थे। तीन नंबर पे बंसीलाल जी आए थे, फिर उनके बाद बनारसी दास जी गुप्ता थे, उनके बाद चौधरी देवीलाल थे, फिर चौधरी भजनलाल जी आए थे, फिर ओम प्रकाश चौटाला जी, फिर हुकुम सिंह, उसके बाद भूपेंद्र हुड्डा जी आए थे और मनोहर लाल खट्टर, और उनके बाद में अब आगे नायब सिंह सैनी। तो टोटल 11 नंबर व्यक्तिगत रूप से रह चुके हैं हरियाणा में।
चलिए जी आगे बढ़ते हैं। हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार में कृषि मेला खरीफ कब से कब तक लगने वाला है? कृषि मेला खरीफ ये लगने वाला है 18 और 19 मार्च को लगेगा, हिसार के अंदर लगेगा, हिसार की एचएयू यूनिवर्सिटी के अंदर लगेगा। इस मेले का विषय खेती में ड्रोन का महत्व होगा। इस मेले में किसानों के साथ बीज, उर्वरक, कीटनाशक, कृषि मशीनें और यंत्र निर्माता कंपनियां भी इसमें भाग लेगी। खरीफ फसलें कौन सी होती है जो मानसून के दौरान उगाई जाती है? जैसे कि आप इस टाइम पे कौन सी फसल उगाया करते हैं? जवार उगाते हैं, इस टाइम पे बाजरा की फसल उगाई जाती है, इस टाइम पे कपास उगाया जाता है, इस टाइम पे गन्ना उगाया जाता है, इस टाइम पे मक्का उगाया जाता है, इस टाइम पे मूंगफली भी होती है इस टाइम पे, ठीक है। इस टाइम पे तिल भी होते हैं, इस टाइम पे अरहर भी होती है, ठीक है ना, अरहर भी होता है, मूंग भी होता है इस टाइम पे, ठीक है। <clears throat> इस टाइम पे आपका जो है ना चावल भी होता है, धान जिसको कहा करते हैं, ऐसे फसलें इस टाइम पे उगाई जाती है। तो ये साल में दो बार मेले लगते हैं मेन तो, एक तो रबी का और एक खरीफ का, और इस टाइम पे इन फसलों के बीज वगैरह भी दिए जाते हैं। हाल ही में हरियाणा सरकार ने रा, राज्य सरकार मतलब हरियाणा की राज्य सरकार ने जो प्रस्ताव एक पेश किया है कि हरियाणा की ओर से किस वन्यजीव अभ्यारण्य के आसपास के 1000 मीटर का एरिया को इको सेंसिटिव जोन के रूप में अभी टैग किया जाएगा। तो ये जो झील है वो कौन सी है? सुखना लेक है चंडीगढ़ की। इसका जो हरियाणा का इलाका आता है, <clears throat> आप देखिएगा ये पंजाब हो गया, ये हरियाणा, और ये ये वाला इलाका जो ना ये हरियाणा का है, ग्रीन वाला जो दिख रहा है आपको। तो हरियाणा का जो इलाका आता है ना उसको एक्चुअली टैग किया जाएगा इकोसिस्टम के चलते हुए। तो हरियाणा की पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र को टैग करने के लिए <coughs> जनवरी 2024 में केंद्रीय पर्यावरण और वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय की ओर से एक प्रस्ताव भेजा गया था। 25.98 मीटर के अंदर लगभग चौंसठ बीस एकड़ में फैला, 6420 एकड़ में फैली हुई है सुखना लेक। इसको केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ के प्रशासनिक नियंत्रण में ही है और इसके सीमाएं हरियाणा और पंजाब से लगती है। तो जो हरियाणा से लगता हुआ इलाका है ना, उस इलाके को इको सेंसिटिव जोन के रूप में इसको घोषित किया जाएगा एक्चुअली, ठीक है ना। जिसके अंदर थोड़े से गांव भी है, ये वाले पर्टिकुलर गांव भी इसके अंदर जो है ना टैग किए गए हैं ये। और सुखना लेक की बात करें तो ये चंडीगढ़ के अंदर शिवालिक पहाड़ियों में पड़ने वाला सुखना झील का जल ग्रहण क्षेत्र में शिवालिक का पानी सारा यहीं पे इकट्ठा ही होता है। इसमें सांबर हिरण है, बार्किंग हिरण है, भौंकने वाले हिरण भी है, जंगली सुअर भी है और पक्षी, सांप, ये कई सारी प्रजाति पाई जाती है। यहाँ पे बहुत सारे वन भी पाए जाते हैं, आर्द्र भूमि भी है ये, ठीक है ना। इकोसिस्टम के रूप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, तो इसको याद रखना। तो ये जो सेंसिटिव वाला इकोसिस्टम जो होता है ना आपका एनवायरनमेंट से रिलेटेड, ये एक्चुअली इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे फ्लोरा फोना को विकसित किया जाता है, खास किस्म का पौधा और खास किस्म के जंतु को संरक्षण देने के लिए ऐसा किया जाता है ये, ठीक है। चलो जी, आज के करंट अफेयर इतने ही थे। आज का तो बड़ा करंट अफेयर मुख्यमंत्री वाला ही था, तो आपको मैंने बता दिया। कल फिर मिलता हूँ लेटेस्ट करंट अफेयर के साथ, तब तक अपना ख्याल रखना। राधे राधे।
और आपके लिए एक सवाल भी छोड़ना है सच्ची, है ना, वो बता देता हूँ। आपके लिए सवाल ये है कि एनएसजी यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के महानिदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं, इसका आंसर बताना मुझे आप लोग, ठीक है। Thank you.